Welcome back to my channel Laduu Gopal with Mumpy's vlog. तो फ्रेंड आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड आज मैं बनाने जा रही हूँ तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पॉम्पलेट फ्राई एंड इलिश करी। तो देखिए कैसे मैं बनाती हूँ। तो ये मैंने पॉम्पलेट फ़िश ले लिया है, देख सकते हैं फ्रेश फ़िश है और इसे मैं अच्छी तरीके से धो लूँगी, वॉश कर लूँगी। तो मैं निकाल ले रही हूँ, मार्केट से अभी ताज़ा ताज़ा आई है तो अच्छी तरीके से मैं वॉश कर लूँगी और उसके बाद मैं क्या क्या इसमें करती हूँ और इसमें मैं नमक हल्दी ऐड करूँगी, मैं जो भी करूँगी तो मैं आपको दिखाते जाऊँगी। तो चलिए आप देखते रहिए। पॉम्पलेट और इलिश फ़िश में मैंने हल्दी नमक ऐड कर दिया था, जिससे कि इसमें नमक और हल्दी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और उसके बाद मैं फ्राई करूँगी। तो इसे मैं सरसों तेल में फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से मैंने यहाँ दोनों तरफ़ फ्राई कर लिए हैं, देख सकते हैं कुड़कुड़ी करके फ्राई कर लिए हैं। तो अच्छी तरीके से फ्राई करके उठा लिए हैं मैंने फ़िश को और जो फ़िश बचे हुए हैं उनको भी मैं फ्राई कर लूँगी, पॉम्पलेट फ़िश को फ्राई कर लूँगी मैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं फ़िश मेरे फ्राई हो रहे हैं और यहाँ फ़िश मेरे फ्राई हो चुके हैं और सारे फ़िश मैंने देख सकते हैं फ्राई कर लिए हैं। यहाँ पर लगभग मेरे सारे फ़िश फ्राई हो चुके हैं और यहाँ पर मैं बेगुन फ़िश करी करूँगी, तो इसलिए यहाँ पर मैंने बैगन लिए हैं और बैगन को इस प्रकार काट लिए हैं और उसको भी मैंने नमक हल्दी लगा कर रखा था और उसको भी मैंने डीप फ्राई कर लिए हैं अच्छे से लाल करके और अच्छे से लाल करके फ्राई करके उठा लूँगी। और यहाँ पर देख सकते हैं एक मिक्सचर मैंने किया है, वो मिक्सचर में मैंने सरसों और पोस्तो और यहाँ पर लहसुन और हरी मिर्च डाली है और उसके बाद मैंने इसको पेस्ट कर लिया है, देख सकते हैं, और अच्छी तरीके से पेस्ट भी हो चुकी है। और उसी ऑयल में मैंने यहाँ पर वो पेस्ट को डाल दिया है पाँच फोड़न डालने के बाद और लाल मिर्च डालने के बाद, फोड़न के तौर पर डालने के बाद और वो पेस्ट डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा चीनी डालकर और हल्दी, नमक, जीरा डास, धनिया डास डालकर और अच्छे से पेस्ट को मिला लिया है और मसाला को कसने के बाद मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और उसके बाद मैंने फ़िश को छोड़ दिया है। अब मैं बैगन को भी छोड़ दूँगी धीरे धीरे और इस तरीके से हमारा जो करी है तैयार है बिल्कुल और बहुत ही डिलीशियस बनकर आती है फ्रेंड। आप ज़रूर से घर में ट्राई कीजिए एक बार।
सो फ्रेंड, ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल में न्यू है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ न्यू किसी व्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधा।